हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं आपकी दोस्त अर्चना। आज मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल मार्किट स्टाइल khasta nimki. ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं और इनको एक बार बना के रख लीजिए तो काफ़ी दिन तक ऐसी ही खस्ता बनी रहती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इनकी रेसिपी। तो ये khasta nimki बनाने के लिए सबसे पहले मैं इसका डो तैयार कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ बर्तन में ले ली है मैदा। आप चाहे तो आटे से भी बना सकते हैं, आधी आटा और आधी मैदा ले लें। और इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी ajwain डाल देते हैं। और अब जाएगा इसमें घी मोयन के लिए। आप चाहें तो इसकी जगह ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, मगर उससे इतनी ज़्यादा खस्ता नहीं बनती जितनी अच्छी खस्ता घी से बनती है। घी डालने के बाद अब आटे को अच्छे से हमें मलना है घी के साथ में, ताकि मोयन हर जगह पहुँच सके आटे में। देखिए, और इसकी पहचान होती है जो मैं आपको पहले बता चुकी ऐसे बांध कर देखिए, अच्छे से बन गया, यानी हमारे मोयन परफेक्ट है। अब इसमें सिंपल पानी डाल दीजिए और इसका हमें डो तैयार करना है। डो जो है सेमी हार्ड बनाएँगे, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होगा और सॉफ्ट भी नहीं होगा। देखिए, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, मेरा डो जो है हार्ड की तरफ है, मगर बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। इसको इस तरीके से तैयार कर लेते हैं और तैयार करके इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। इतने हम आगे की तैयारी भी कर लेते हैं। अब यहाँ मैंने एक बाउल में थोड़ा सा लिया है घी पिघला के, आप चाहें तो ऑयल भी ले सकते हैं। इसमें डालेंगे थोड़ी सी मैदा और इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे। थोड़ा लिक्विड सा होगा जो हमारी जो खस्ता बनाने में काम आएगा। अभी मैं आपको बाद में दिखाऊंगी इस तरीके से लिक्विड बनाना है। इधर हमारा आटा भी सेट हो चुका है, इसको थोड़ा सा और मल लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया सेट हो गया। अब इसमें से एक लोई तोड़ेंगे, थोड़ा बड़े साइज की तोड़ेंगे और इसको इस तरीके से रोल करते हुए और इसको बेलेंगे हम। हमें इसे थोड़ा पतला पतला बेलना होगा और बड़ा बड़ा। ये देखिए बिल्कुल हमें इस तरीके से बेलना है, बड़ा और पतला। अब जब हमने घी का पेस्ट तैयार किया था मैदा वाला, अब इसको जो है हम इसको ऊपर अच्छे से लगा देंगे। चारों तरफ से हमें अच्छे से लगाना है, कोई जगह छूटनी नहीं चाहिए, क्योंकि इसी से ही खस्ता बनाने में, परत बनाने में हमारी मदद मिलेगी। और बिल्कुल ऐसे बारीक बारीक करते हुए इसको रोल करना है, बीच में जगह बिल्कुल मत छोड़िएगा और बिल्कुल टाइट इसको रोल बनाइएगा इस तरीके से। ऐसे रोल बनाने के बाद में अब इसमें से पीस काटेंगे हम। बिल्कुल छोटे छोटे पतले पतले पीसेस इस तरीके से कट करने हैं। इसमें हमारी अलग अलग निमकी बहुत सारी बनके एक साथ तैयार हो जाएंगी। ये देखिए अभी जो हमारे एक एक पार्ट्स हैं, इसमें देखिए कितनी सारी परतें हैं। अब हमें इनको बेलना है। अब इसमें से एक उठा लेते हैं, इस तरीके से इसको बेल लेते हैं और ऐसे बेलने के बाद इसके ऊपर वापस से वही घी वाला पेस्ट लगाएंगे, फिर इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे, फिर घी वाला पेस्ट लगाएंगे, फिर इसको ऐसे शेप में बना देंगे। बिल्कुल जैसे समोसे की सी शेप होती है ना ये। और बस दो दो बेलन मारेंगे और हमारी निमकी तैयार है। और इसको तैयार करके फूले नहीं, इसलिए मैं इसमें छेद बना रही हूँ। छेद जरूर बनाइएगा, ये मत भूलिएगा। इस तरीके से अपनी सभी निमकी हम तैयार कर लेंगे।
हमने इसके अंदर घी और मैदा वाला जो पेस्ट लगाया है ना, उससे इसकी लेयर बनाने में मदद मिलेगी और खस्ता तो बढ़िया बननी है। हाँ छेद करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो ऐसे काली मिर्च भी लगा सकते हैं। अगर आपको पसंद हो तो। मैं तो खैर नहीं लगाऊँगी क्योंकि जो है बच्चे निकाल देते हैं, मगर मार्केट में कई जगह काली मिर्च लगी हुई भी मिलती हैं। इस तरीके से सारी बेल बेल के मैं तैयार कर लेती हूँ क्योंकि बहुत जल्दी सिक जाती है, एक साथ काफ़ी सारी सिक जाती है। इधर मैंने गर्म होने के लिए घी भी रखा हुआ है और यहाँ मेरी सभी निमकी बनके तैयार हो चुकी हैं। हाँ, आपने जो कढ़ाई में ऑयल या घी गर्म होने के लिए रखेंगे उसमें टेम्परेचर का ध्यान ज़रूर रखिएगा कि वो लो फ्लेम पे होना चाहिए। देखिए, मैंने डाली बहुत हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं, ज़्यादा तेज़ बबल्स नहीं है, यानी कि बिल्कुल हल्की हमारी गैस है। अगर आपने तेज़ पे डाल दिया तो फिर वो एकदम से क्रिस्पी ऐसी नहीं बन पाएँगी, जो हमें खस्ता वाली चाहिए वो नहीं बन पाएँगी। और आप एक साथ इन्हें काफ़ी सारी तल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप थोड़ी थोड़ी सी तलें, आप काफ़ी सारी एक साथ डाल दीजिए। और हाँ, उतनी ही डालिएगा जितनी आप आसानी से सेक सके, आपकी कढ़ाई में आराम से आ सके। और ये देखिए, इस तरीके से अलट पलट करते हुए हम इनको मंदी गैस पर ही सेकेंगे। ये देखिए, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन जब तक नहीं होती, जब तक हमें सेक नहीं होती, कितनी बढ़िया, कितनी खस्ता हमारी बन के तैयार रहेंगे। इनको उतार लेते हैं। देखिए, हमारी तो सिक्के सारी तैयार हो चुकी हैं। और इसी तरीके से अपनी सभी निमकी सेक कर तैयार कर लेंगे हम। अगर आप भी कुछ बातों का ध्यान रखते हुए निमकी बनाएँगे तो आपकी बिल्कुल मार्केट जैसी खस्ता बनेगी। एक तो आटा गूंदते समय आप ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आप घी का इस्तेमाल करें, और दूसरा अंदर लगाने के लिए जो मैंने पेस्ट लिया था घी और मैदा का, उससे हमारी परतें बढ़िया बनेंगी। और तीसरा, फोक से छेद ज़रूर करिए और मंदी आंच पे सेकिए। तो फ्रेंड्स, ये बिल्कुल मार्केट जैसी khasta_nimki आप भी घर में बनाएं, खाएं और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।